Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ मैट्रिक्स BIOLAGE हेयर मास्क का रिव्यू प्लस डेमो शेयर करने लगी हूँ। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपने रिबॉन्डिंग या स्ट्रेटनिंग नहीं भी करवाई तो आप किस तरह से इस हेयर मास्क का यूज़ कर सकते हैं, अपने बालों को बिल्कुल स्ट्रेट बना सकते हैं। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, ये है Matrix Biolage hair mask, hair spa भी आप इसको कह सकते हैं। इसे मैंने अपने लोकल मार्केट स्टोर से बाय किया। हाइड्रेटिंग मास्क है और अगर आपके हेयर बहुत ज़्यादा ड्राई है ना, बहुत ड्राई रहते हैं, रफ रहते हैं, तो आप इसे यूज़ करके देखिए। 490 ग्राम हमें इसकी क्वांटिटी मिल रही है, इतनी अच्छी हमें इसकी क्वांटिटी मिल रही है। जस्ट 490 रुपीज़ इसका एम आर पी प्राइस है, बट मैंने इसे 450 में अपने लोकल मार्केट स्टोर से बाय किया। अच्छी खासी आपको इसकी शेल्फ लाइफ मिल रही है और क्वांटिटी इसकी इतनी अच्छी मिल रही है कि आप कम से कम वन ईयर तो इसे यूज़ कर सकते हैं। मैं इसे एज अ कंडीशनर यूज़ करती हूँ। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कि आपको इसे किस तरह से यूज़ करना है, इसके यूज़ करने का सही तरीका क्या है। तो गाइज़, इस मास्क को यूज़ करने के लिए सबसे पहले तो आपको हेयर वॉश करना है। गंदे बालों में या फिर ऑयली बालों में आप इस मास्क को ना लगाएँ। तो सबसे पहले आपको हेयर वॉश करना है। हेयर वॉश के लिए मैंने यहाँ पर क्लिनिक प्लस शैम्पू का यूज़ किया है। अगर आपने रिबॉन्डिंग करवाई हुई है तो आप इसका BIOLAGE का शैम्पू भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने रिबॉन्डिंग, आप देख सकते हैं कि मेरे बालों में कोई भी रिबॉन्डिंग नहीं हुई हुई है, तो मैं क्लिनिक प्लस शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। सबसे पहले आपको हेयर वॉश करना है, आपके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन होने चाहिए। मास्क को, मास्क का यूज़ करने के लिए ना आपके बाल आ, मतलब गीले होने चाहिए, वेट होने चाहिए, बिल्कुल ड्राई हेयर नहीं होने चाहिए। तो सबसे पहले मैं अच्छी तरह से हेयर वॉश कर रही हूँ। इसी तरह से आपको सबसे पहले हेयर वॉश करना है। मैंने ना मास्क को आज एज अ कंडीशनर मैं यूज़ कर रही हूँ। ये नहीं कि आज मैं हमेशा ये वाले मास्क को एज अ कंडीशनर ही यूज़ करती हूँ, इतना अच्छा वर्क करता है। अगर आपके बाल ड्राई हैं ना तो आप इसे एज अ कंडीशनर यूज़ कर सकते हैं, आपको बहुत ही अच्छे वाले रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो देखिए गाइज, हेयर वॉश मैंने कर लिया है, सारा शैम्पू मैंने अपने बालों में से अच्छी तरह से निकाल लिया है। तो बालों में से ना पानी अच्छी तरह से आपको निकाल लेना है। तो अब मैं इस मास्क का यूज़ कर रही हूँ, स्पा का यूज़ कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसकी कितनी क्वांटिटी ली है। आपको इतनी ही इसकी क्वांटिटी लेनी है जितनी हम कंडीशनर की लेते हैं, क्योंकि ये इतना अच्छा लेदर करता है ना। आपको अपने हाथों पर इस तरह से इसे रब कर लेना है और सबसे पहले आपको लेंथ पर इसे अप्लाई करना है। बालों को स्ट्रेच करके आपको लेंथ पे इसे अप्लाई करना है, बालों को स्ट्रेच करना है और जो भी एक्स्ट्रा अमाउंट बच जाए उसे आप बाकी के बालों में स्कैल्प पर लगा सकते हैं।
कम से कम दो से ढाई मिनट के लिए आपको इसे स्ट्रेच करके मसाज करनी है, मतलब कि स्ट्रेच करना है बालों में, ताकि सारे बालों पर अच्छी तरह से लग जाए। आप देख सकते हैं कैसे मैंने सेक्शन बाय सेक्शन अच्छी तरह से मास्क को लगाया है। कम से कम दो ढाई तीन मिनट के लिए आपको अपने बालों पर इसे लगा रहने देना है। आपको इसके इतने अच्छे रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे ना, अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई रहते हैं, रफ़ रहते हैं, मैनेजेबल बाल नहीं हैं आपके, तो आप इस स्पा का यूज़ करके देखिए, इस मास्क का यूज़ करके देखिए, तो आपको इतने अच्छे रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। अगर आप इसे एक बार बाय कर लेंगे ना, तो कम से कम एक साल तक आपका ये मास्क चल सकता है। मैं हफ्ते में दो बार हेयर वॉश करती हूँ और दोनों बार मैं इसी मास्क का यूज़ करती हूँ। तो देखिए इस तरह से आपको अपने बालों पर मसाज करनी है, बालों को स्ट्रेच करके दो से तीन मिनट के लिए आपको इसे अपने बालों पर रखना है और इसके बाद आपको पानी डाल लेना है अपने बालों पर। इसके बाद आपको कोई भी शैम्पू का यूज़ नहीं करना, जस्ट पानी डालना है ताकि जितना भी मास्क है ना वो सारा आपके बालों में से अच्छी तरह से निकल जाए। हेयर वॉश करते करते ही, मतलब मास्क लगाने के बाद जब आप पानी डालेंगे ना, आपको तब भी फील होगा कि आपके बाल इतने ज़्यादा मैनेजेबल, इतने सुंदर, इतने सिल्की सॉफ्ट हो रहे हैं। तो जब मेरे बाल बिल्कुल सूख जाएंगे ना, तब मैं आपको दिखाऊंगी कि मेरे बालों में कितना अच्छा इसका रिज़ल्ट आया है। तो देखिए गाइज़, अब मेरे बाल अच्छी तरह से सूख गए हैं और आप मेरे बाल देख सकते हैं कि बालों में कितनी अच्छी शाइन आई है, बाल कितने मैनेजेबल लग रहे हैं, बालों बाल कितनी, उनकी लुक कितनी ज़्यादा अच्छी आ रही है। टेंगल्स बालों में बिल्कुल भी नहीं पड़े थे। पहले मेरे बाल काफ़ी उड़े उड़े रहते थे, मतलब बिखरे बिखरे से, मैनेजेबल बिल्कुल भी नहीं थे, बालों में शाइन नहीं थी। बट जब से मैं ये वाला मास्क यूज़ कर रही हूँ ना, मुझे अपने बाल बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगने लग गए हैं। तो अगर आपके बाल भी बहुत ड्राई रहते हैं या फिर आप मतलब स्ट्रेट लुक चाहते हैं अपने बालों की, तो आप ये वाला मास्क यूज़ करके देखिए, आपको बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। जब आप कॉम्बिंग भी कॉम्बिंग भी करेंगे ना, तो एक भी बाल आपका नहीं निकलेगा। होप गाइज़ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलूंगी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।